Mahi मार रहा है। जी हां, ipl का आगाज हो चुका है। हालांकि 11 मुकाबले बीत चुके थे, लेकिन अभी तक ये सुनने को नहीं मिला था कि Mahi मार रहा है। लेकिन जब 12वां मुकाबला डीसी वर्सेस CSK के बीच खेला गया और मुकाबला समाप्त जब हुआ तो सभी cricket प्रशंसकों ने चैन की सांस ले ली। जितने भी दर्शक वहां मौजूद थे, येलो आर्मी जो मौजूद थी, जिस वजह से आई थी, उनको वो देखने को मिला। CSK हारी, लेकिन प्रसन्न हर एक cricket प्रशंसक मैदान में जो आया था, जो मौजूद था, वो दिखा, क्योंकि Mahi का बल्ला बोला, जमकर बरसा और इस तरह गरजा कि ravindrajadeja, Shivam Dube, Sameer Rizvi जैसे ये जो बड़े फिनिशर इस वक्त उभर रहे हैं CSK की, जिनके नाम इस वक्त हर एक युवा के जुबान पे होंगे कि भैया ravindrajadeja आएंगे तो तूफान मच जाएगा, भैया समीर रिजवी से बचकर रहना, भैया शिवम दुबे इस वक्त उभरते हुए सितारे हैं T 20 World Cup में, वो पांड्या का स्थान ले सकते हैं। लेकिन जब Mahi का बल्ला बोला गुरु, तो ये जितने भी फिनिशर हैं नामचीन, वो बौने साबित हो गए उनके आगे। ऐसा प्रतीत हुआ कि Dhoni से बेहतर फिनिशर न पैदा हुआ है, न अगले 20 वर्षों में पैदा होने वाला है। उससे भी बड़ी बात और खास बात, ऐसा भी महसूस हुआ कि Dhoni का यह आखिरी साल नहीं होना चाहिए। Dhoni अभी भी CSK टीम को अगले 10 सालों तक सर्व कर सकते हैं, अगले 10 सालों तक ये बल्लेबाजी करके दिखा सकते हैं। और हर साल जब ये आएंगे तो जैसे वाइन पुरानी हो जाती है उतना ही नशा उसका चढ़ता है, वैसे ही Dhoni का जो बल्लेबाजी होगा वो उतना ही निखर कर सामने आएगा। पिछले संस्करण से बेहतर बल्लेबाज इस संस्करण में महेंद्र सिंह धोनी दिखे। पहले ही मुकाबले में एनरिक नॉर्किया, जो इस वक्त के सबसे विध्वंसक बल्ले गेंदबाज हैं अंतर्राष्ट्रीय पटल के, उनके पसीने छूटने लगे महेंद्र सिंह धोनी को 20वें ओवर में गेंदबाजी करने के वक्त। छक्के चौके छक्के चौके की भरमार लगा दी। और ये जो 20 रनों से CSK मुकाबला हारा है, अगर Dhoni ऊपर आ जाते गुरु तो ये मुकाबला पलट सकता था, बाजी CSK मार सकती थी। लेकिन Dhoni ने मौका दिया समीर को, Dhoni ने मौका दिया जडेजा को। अभी तक के ipl की बात कर लें इतिहास की, या फिर भारतीय टीम के कप्तानी की बात कर लें, जब तक Dhoni ने की, उनका यही खासियत रहा है कि नए नए युवा चेहरों को मौका देखते हैं, अपने आप को हमेशा डिमोट करते रहते हैं। लेकिन आज जो पारी खेली है 16 गेंदों पे 37 रनों की महेंद्र सिंह धोनी ने, उससे एक बड़ा फरमान सामने आया है, गुहार सामने आया है किसका, cricket प्रशंसकों का, कि भैया आप रिटायरमेंट तोड़ दो, आपसे बेहतर विकेटकीपर बल्लेबाज भारतीय टीम को T 20 World Cup 2024 में नहीं मिल सकता है।
आप जिस अंदाज में खेलते हैं, जो शैली है अभी भी आपकी खेलने की, जिस तरीके के दर वर्ष दर वर्ष जैसे जैसे आप पुराने होते जा रहे हैं, उतने ही पुराने वाइन की तरह आपका जो नशा है, जो सुमार है, वो चढ़ता जा रहा है। बल्लेबाजी का खुमार हर एक प्रशंसकों के जहन में। आप आ जाओ T 20 World Cup में, क्योंकि भारतीय टीम में विकेट कीपर बल्लेबाज की अभी भी जगह खाली। वहां जितेश शर्मा मौजूद हैं, लेकिन जितेश शर्मा के बल्ले से ipl में रन नहीं निकल रहा है, उनकी कमियां और खामियां निकलकर बाहर आ रही हैं स्पिन के खिलाफ। फिर बात करें तो संजू सैमसन के ऊपर फिनिशिंग रोल में उतना भरोसा बीसीसीआई जताने वाली है नहीं। ईशान किशन का हाल बेहाल हुआ है, तो ऋषभ पंत पर आकर मामला अटका हुआ और ऋषभ पंत के बल्ले में अभी ऐसा लग रहा है कि जंग ही लगा हुआ है। तो धोनी आप ही आ जाओ, आप तोड़ दो रिटायरमेंट। T 20 World Cup 2024 में आप आ जाएंगे तो एक रणनीतिकार मिल जाएगा, बिहाइंड the stump आपसे बेहतर कोई विकेट कीपिंग नहीं कर सकता, यह भी जग जाहिर है। और आज के समय में यह बात किसी से छुपी नहीं है कि धोनी से बेहतर विकेट कीपर अभी भी भारतीय टीम में नहीं मौजूद है। और जिस हिसाब से बल्ला बोल रहा है धोनी का, फिर भैया अब आपकी अहमियत और बढ़ जाएगी अगर आप T 20 World Cup 2024 में भारत की तरफ से खेलोगे। ये cricket प्रशंसकों की गुहार है, ये फरमान आया है cricket प्रशंसकों का। और धोनी से उन्होंने काफी कुछ भैया इस वक्त Twitter पे मांग रख दी है कि संन्यास तोड़ो, आप आ जाओ T 20 World Cup में, एक लोहा और ले लो, भारत को टी ट्वेंटी टाइटल कम से कम जिता दो, क्योंकि जब से आप गए हो भारत टीम टाइटल के लिए, वर्ल्ड कप के लिए, आईसीसी ट्रॉफी के लिए तरस चुकी है। हालांकि ऐसा होने वाला नहीं है, ये दर्शकों का जो फरमान आया है ऐसी पूर्ति नहीं होगी, लेकिन आज देखने से झलकियां तो ऐसी ही लगी कि भैया महेंद्र सिंह धोनी में अभी भी वो जलवा बाकी है और अभी भी वो भारतीय विकेट कीपर के तौर पे सबसे सर्वश्रेष्ठ विकेट कीपर नजर आ रहे हैं बयालीस साल की उम्र में। तो आप समझ सकते हैं कि भैया महेंद्र सिंह धोनी का क्या वर्चस्व रहा होगा अब जब तक जब वो जवान थे, जब वो युवा थे, और अभी भी जब वो रिटायरमेंट के कगार पर खड़े हैं, कुछ चंद पल रह गए उनके cricket के बचे हुए इस संस्करण में, वहां पर भी अपना वो जलवा बिखेर रहे हैं। बहुत ही बेहतरीन आज की पारी आई। और ये जो T 20 World Cup में उनका बुलावा आ रहा है, ये cricket प्रशंसकों का जो डिमांड है वो पूरा नहीं होने वाला है, लेकिन फिर भी एक वाजिब डिमांड लगता है। आप भी कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर दाग दीजिएगा कि क्या धोनी को T 20 World Cup 2024 में आ जाना चाहिए, क्या धोनी से बेहतर विकल्प सच में भारतीय टीम में मौजूद है, या फिर धोनी सबसे बेहतर विकेटकीपर बल्लेबाज अभी भी भारतीय टीम के लिए। मिलते हैं अगले रिपोर्ट में, तब तक आप अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।